आज दूसर प्रावलम के अंडर्स्टेंडिंग लेते हैं, in the figure, AB is equal to AC, BC is equal to CD, and DE is parallel to BC, find the measure of off-angle X, देखें दूसर यहां किस तरह से प्रावलम के अंडर्स्टेंडिंग लेते हैं, तो देखें डाइग्राम की एक अनलेसिस करते हैं, देखें डाइग्राम क्या है, यहां पर AB जो जो लेंथ AB है, उसको बरावर किया गया है, लेंथ AC के, तो कैसे करेंगी इसको देख लेने हैं, यह देखें taken, जब AB को बरावर बोला गया है, असे किस ट्राइंगल के अंडर्स्टेंडर्स ट्राइंगल के ऐसिनदर, ट्राइंगल A….B…C कि में बात कर रहा है, तो इसका मतलब क्या है देखिए दोस्तों ये क्या है ये side of triangle है अगर दो sides बराबर हो जाती है तो ये triangle किस तरीके का triangle हो जाता है ये एक iso cells triangle हो जाता है अगर ये हो जाता है तो इसका मतलब क्या है iso cells triangle का मतलब क्या है कि जो दोनो length जो है triangle की side जो है जो भी angle बनाएंगी third side के साथ वो क्या होंगे वो angle बराबर होंगे तो इसका conclusion क्या हुआ यहां से के angle a b c बराबर होगा angle a c b को एक बात तो ही हो गए हमारे पास दूसरा देखिए यहां पर क्या है 122 degree दिया हुआ exterior angle तो अगर हम देखें तो देखिए अगर हम exterior angle 122 degree देखें यह किसके बराबर होगा sum of opposite interior angle के बराबर होगा मतलब के angle a b c plus of angle a c b के बराबर होगा और यह दोनों तो आपस में क्या हैं यह दुनों आपस में equal है ठीक है जी देखिए उपर हमने देखा यह equal है इसका मतलब क्या हुआ दोस्तों इसका मतलब हूआ angle a b c बराबर है ongoing a c b के और यह कितने बराबर है कि यह 122 degree के half, is equal to 61 degree, तो अब देखी, angle ABC और angle AC बी दोनों बराबर हो गये कितने हो गये, इनकी value हो गये, 61, तो यहीं यहाँ पर देखिए, इनकी value लिख देता है, angle B को यहाँ पर कितना है, यह 61 degree का, angle C, ऐसे करके लिख देता हूँ, 61 degree ऐसे बना द ठीक है तो एक बात तो हमारे पास यह वाली आगिए अब क्या करते हैं जो एक हम चलते हैं चोटे वाले triangle में triangle हम इसका नाम देते हैं बी डी और सिपित मैं चलते हैं चोटे वाले triangle μέre इसमें भी देखिए, दो जो side है triangle की वो बराबर है, मतलब कि अगर हम देखें, given क्या था हमें BC बराबर है, किसके CD के बराबर है अगर ऐसा है, तो इसका मतलब क्या है, ये भी उसी category में आगे, ये जो triangle है इसका एक क्या कंक्लूजन निकलता है कि जो एंगल C, D, B है न वो बराबर है एंगल C, B और D के और C, B, D एंगल कितना है मेरे पास C, B, D एंगल ये वाला एंगल है 61 तो इसका मतलब कि यागल C, D, B भी 61 तो इसका मतलब कि ये वाला एंगल भी मेरा 61 तो आप देखिए तीसरी चीज ने मुझे क्या दीथी पहली तो ये दी थी दूसरी ये दी तीसरी चीज देखिए इसने में क्या दी थी, कि DE, किसके parallel है, BC के parallel है, इसका मतलब DE अगर यहाँ पर यह वाला जो angle है ना, बनाता है, A और B एक transfer का काम करेंगे, DE और BC क्या है, एक parallel line का pair है, तो इसका मतलब यह वाला जो angle मैंने अभी बनाया ना, मतलब यह 61 degree यह भी हो जाएगा ठीक है मैंने देखे डाइग्राम से आपको प्रूफ कर दिया तो इसा conclusion क्या निकाला मैंने कि a d और angle a d और e यह क्या होगा 61 degree हो गया ठीक है एक बात यह होगी अब आप देखिए point number अब आप आ जाएए point d को देखिया point d पर क्या है point d पर है ठीक है ना linear pair बनता है linear pair का मतलब जितने भी यहां पर देखिए angle आ रहे है वो क्या होंगे आपस में 180 degree होंगे तो देखिए यहां पर angle एक तो आता है 61 degree यह वाला angle ठीक है दूसरा यहां पर देखिए जो हमें चाहिए angle plus angle x यहां आ रहा है ठीक है plus of यहां देखिए यह व तो x की value यहां क्या होने वाली है x की value यहां होगी 180 degree minus of 122 degree is equal to यह आएगी दोस्तो 58 degree यह इसका solution हो जाता है answer देखते हैं यह दिखिए 58 degree यह इसका correct answer है option number c इसका correct answer solution लिख देते हैं solution के option number c correct answer है answer क्या 58 degree इसका correct answer है इस तरह के दो समय problem solve कर सकते हैं